आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें प्रोटीन सिंथेसिस के बारे में जो स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं, हमें इन्हें पढ़कर बताना है कि इनमें से कौन से कौन से करेक्ट नहीं है। तो जो गलत स्टेटमेंट्स होंगे उन्हें हमें सेलेक्ट करना है। और ये हम जानते हैं कि अगर हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स में जेनेटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो ये जेनेटिक मटेरियल के अंदर होती है, यानी ज़्यादातर केसेस में डीएनए डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड के अंदर। तो होता क्या है, ये जेनेटिक इन्फॉर्मेशन फ्लो कैसे करती है? सबसे पहले डीएनए में ये प्रेजेंट होती है, डीएनए में स्टोर्ड होती है, लेकिन डीएनए कोड करता है आरएनए के लिए। तो जब डीएनए के कोड के अकॉर्डिंग आरएनए बनता है तो इस प्रोसेस को ट्रांसक्रिप्शन कहा जाता है और आरएनए कोड करता है प्रोटीन्स के लिए। तो आरएनए की जब translation होती है तब हमको मिलते हैं प्रोटीन्स। तो मेनली यही दो प्रोसेसेस हैं जिसके थ्रू जेनेटिक इन्फॉर्मेशन का फ्लो हो रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले ट्रांसक्रिप्शन की बात कर रहे हैं। ट्रांसक्रिप्शन यानी डीएनए से आरएनए का बनना। तो कह रहे हैं कि ट्रांसक्रिप्शन में डीएनए न्यूक्लियोटाइड से mRNA सिंथेसाइज होता है और इसमें न्यूक्लियोटाइड्स का सीक्वेंस सेम उस डीएनए स्ट्रैंड जैसा ही होता है जिससे ये बना है। तो ये बात यहाँ पर हमारी बिल्कुल गलत है। ट्रांसक्रिप्शन का यूनिट अगर हम देखेंगे तो क्योंकि डीएनए के दो स्ट्रैंड्स होते हैं तो उसमें से एक स्ट्रैंड तो हमारा टेम्पलेट की तरह वर्क करता है, टेम्पलेट स्ट्रैंड होता है, क्योंकि ये सिर्फ एक ही डायरेक्शन में ट्रांसक्रिप्शन हो सकती है, फाइव डैश टू थ्री डैश। तो इसीलिए हमारा टेम्पलेट स्ट्रैंड होता है जिसके अकॉर्डिंग आरएनए बनता है, और दूसरा जो स्ट्रैंड होता है ये कहलाता है कोडिंग स्ट्रैंड। लेकिन हमारा टेम्पलेट स्ट्रैंड है जिसके अकॉर्डिंग आरएनए की सिंथेसिस हो रही है, असल में जो आरएनए बनेगा उसमें बेसिस का सीक्वेंस इसके जैसा नहीं होगा, सेम सीक्वेंस नहीं होगा, बल्कि ये कॉम्प्लीमेंट्री होगा। तो जो डीएनए के दो स्ट्रैंड्स हैं ट्रांसक्रिप्शन यूनिट के अंदर, उसमें से कोडिंग स्ट्रैंड जैसा सिमिलर सीक्वेंस हमें सिंथेसाइज्ड आरएनए में मिलेगा, जबकि टेम्पलेट स्ट्रैंड जैसा सिमिलर नहीं होगा, टेम्पलेट स्ट्रैंड से ये कॉम्प्लीमेंट्री होगा। तो पहली हमारी स्टेटमेंट गलत हो जाती है। इसके बाद में कह रहे हैं अगेन ट्रांसक्रिप्शन के बारे में कि ट्रांसक्रिप्शन में टीआरएनए आरएनए न्यूक्लियोटाइड से बनता है और ये कॉम्प्लीमेंट्री codons को कैरी करता है। जिस डीएनए स्ट्रैंड से ये बना हुआ है उसी न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस के अकॉर्डिंग। तो ये स्टेटमेंट तो यहाँ पर हमारा बिल्कुल गलत है। टीआरएनए या हमारा जो ट्रांसफर आरएनए होता है ये ट्रांसक्रिप्शन की प्रोसेस में नहीं बल्कि translation में इन्वॉल्व होता है। ये प्रोटीन्स की सिंथेसिस करवाता है आरएनए से, जबकि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि ये आरएनए के लिए न्यूक्लियोटाइड्स लेकर आ रहा है। तो एक्चुअली हमारा टीआरएनए जो है ये अमीनो एसिड्स लेकर आता है ताकि पॉलीपेप्टाइड चेन बन पाए। आरएनए nucleotides को नहीं लाता, इसका मेनली काम जेनेटिक कोड को रीड करके अमीनो एसिड्स को लाना होता है translation में। तो transcription में इसका रोल ही नहीं है, स्टेटमेंट गलत हो गया। फिर लिखा हुआ है कि translation के दौरान जब mRNA synthesize होता है तो इसमें आरएनए nucleotides का जो सीक्वेंस है वो उस डीएनए स्ट्रैंड के साथ कॉम्प्लीमेंट्री होता है। तो ये तो हमने डिस्कस कर लिया था कि जिस डीएनए स्ट्रैंड के अकॉर्डिंग या जिस टेम्पलेट स्ट्रैंड के अकॉर्डिंग ये हमारा mRNA बन रहा है, ये उससे कॉम्प्लीमेंट्री बनेगा। लेकिन यहाँ पर इन्होंने क्या लिख दिया, translation. अब translation में mRNA थोड़ी बनता है, translation में क्या होता है, आरएनए से प्रोटीन बनता है, प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। जब mRNA बन रहा है डीएनए से तो इस प्रोसेस को हम transcription कहते हैं। तो यहाँ पर बात तो सही लिखी हुई है कि टेम्पलेट स्ट्रैंड से complementary सीक्वेंस हमारे न्यूली synthesized mRNA में आएगा, लेकिन translation नहीं है, transcription की प्रोसेस होती है, तो इसलिए ये भी हमारा गलत हो गया। इसके बाद में लास्ट स्टेटमेंट में लिखा हुआ है कि translation में ribosomes mRNA में मूव करते हैं five dash to three dash direction में, one codon at a time, और इसको translocation कहा जाता है। तो ये बात बिल्कुल सही है। Translation की प्रोसेस के दौरान जैसा कि हमने कहा कि tRNA अमीनो एसिड्स लेकर आता है ताकि उससे प्रोटीन बन सके, और यहाँ पर ribosomes का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है क्योंकि यही प्रोटीन की फैक्ट्री की तरह वर्क करते हैं हमारे सेल के अंदर। और जब प्रोटीन्स की सिंथेसिस हो रही होती है, जब प्रोटीन्स पॉलीमराइज होके पॉलीपेप्टाइड बना रहे होते हैं translation की प्रोसेस के दौरान, तो हमारे ribosomes mRNA के ऊपर codon टू codon मूव करते हैं और इसी को translocation कहा जाता है। तो यहाँ पर पहले तीन स्टेटमेंट्स गलत हैं, जैसा कि हमने डिस्कस किया, basic चीज़ें इनमें गलत दी हुई हैं। डीएनए से जब आरएनए बनता है ये transcription होती है, आरएनए से जब प्रोटीन बनता है ये translation होती है, और डीएनए से जब दोबारा से डीएनए बनता है तो इसको हम डीएनए रेप्लिकेशन कहते हैं। लेकिन यहाँ पर इन प्रोसेसेस के बारे में हमारी करेक्ट स्टेटमेंट केवल एक है, जो कि फोर्थ स्टेटमेंट है, बाकी तीनों ही इनकरेक्ट है। तो हम अपना सही आंसर ऑप्शन ए मार्क कर देते हैं। वन टू एंड थ्री यहाँ पर करेक्ट नहीं है, सिर्फ स्टेटमेंट फोर सही है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।